जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों बात कर लेते हैं यूपी पुलिस की जो भर्ती है, जिसका जो पेपर लीक होने की जो साक्ष्य मिले हैं, जो लीक होने की बात चल रही है उसके ऊपर बात कर लेते हैं। तो उत्तर प्रदेश पुलिस सिपाही भर्ती परीक्षा के लीक को लेकर विभिन्न hashtag UPP paper leak, UP police Reexam social media पर कर रहे ट्रेंड, जाने सच्चाई और भर्ती बोर्ड का जवाब क्या है, पूरी सच्चाई के बारे में बात कर लेते हैं। और जो भर्ती बोर्ड का जवाब है उसके बारे में बात कर लेते हैं कि भर्ती बोर्ड ने क्या जवाब दिया है इसके ऊपर, जो कि सोशल मीडिया पर यूपीपीपी यूपीपी पेपर लीक और यूपी Reexam के हैशटैग के माध्यम से ट्विटर हैंडल पर बार बार हैशटैग किया जा रहा है। तो बात कर लेते हैं पूरी जानकारी। दोस्तों उत्तर प्रदेश भर्ती परीक्षा 17 और 18 फरवरी को संपन्न हो गई है, लेकिन सोशल मीडिया पर कुछ खबरों के स्क्रीनशॉट वायरल हो रहे हैं, जिसमें लिखा रहा है कि मऊ में 18 फरवरी को दूसरी शिफ्ट का यूपी पुलिस भर्ती परीक्षा का पेपर लीक हो गया है। कई उम्मीदवार भी एक्स पर शेयर कर चुक कर पूछ रहे हैं कि क्या यूपी पुलिस भर्ती का पेपर लीक हुआ है। तो दोस्तों जो यूपी पुलिस का पेपर है, तो दोस्तों उन्होंने क्या है कि जो मऊ में है, मऊ में भी यूपी पुलिस का जो पेपर है वो लीक होने की जो खबरें हैं वो आई हैं कि मऊ में भी जो पेपर लीक हुआ उसके प्रश्न पकड़े गए हैं। इस प्रकार की जो खबर है वो निकल कर के सामने आई है। तो आगे बात कर लेते हैं, आगे बात कर लेते हैं कि यूपी पुलिस भर्ती का पेपर लीक हुआ है। तो आपको सच्चाई बता दें कि यूपी पुलिस भर्ती और प्रमोशन बोर्ड ने भी एक्स पर सूचना जारी की है कि यूपी पुलिस भर्ती परीक्षा का कोई पेपर लीक नहीं हुआ है। सोशल मीडिया पर पेपर लीक संबंधित भ्रम फैलाया जा रहा है, यानी कि जो मऊ में जो दिखाया कि मऊ जो ज़िला है वहाँ पर यूपी पुलिस पर जो भर्ती है उसका जो पेपर है उसके जो उत्तर वो मिले हैं। लेकिन वहीं अगर बात करें यूपी बोर्ड की, उन्होंने कहा है कि यू इस प्रकार के कोई भी जो पेपर है वो लीक नहीं हुआ है। सोशल मीडिया पर पेपर लीक संबंधी भ्रम फैलाया जा रहा है, ये सिर्फ अफवाहें हैं। बोर्ड ने कल 18 फरवरी को ही एक्स पर शेयर किया था कि प्रारंभिक जांच में पाया गया कि अराजक तत्वों द्वारा ठगी के लिए टेलीग्राम की एडिट सुविधा का प्रयोग कर सोशल मीडिया पर पेपर लीक संबंधित भ्रम फैलाया जा रहा है। दोस्तों यूपी पुलिस की जो साइट है उन्होंने भर्ती बोर्ड ने भी ये बोल दिया है कि इस प्रकार का जो ये अफवाहें फैलाई जा रही हैं कि पेपर लीक हुआ है, इस प्रकार की जो भ्रम फैलाया जा रहा है, इस प्रकार का ये सिर्फ पैसे लेने के लिए ही टेलीग्राम पर एडिट सुविधा का प्रयोग करके कुछ अराजक तत्वों के द्वारा इस प्रकार का जो है भ्रम है वो फैलाया जा रहा है कि पेपर लीक हुआ है। लेकिन जब भर्ती बोर्ड है उसने साफ-साफ कह दिया है कि इस प्रकार का कोई भी पेपर लीक नहीं हुआ है, पेपर लीक संबंधित कोई भी जो सूचना है वो लीकेज नहीं हुई है। भर्ती बहुत ही अच्छी तरीके से संपन्न कराई गई है।
आगे बात कर लेते हैं, बोर्ड एवं यूपी पुलिस इन प्रकरणों की निगरानी के साथ साथ उनके सोर्स की गहन जांच कर रहा है। परीक्षा सुरक्षित एवं सुचारू रूप से जारी है। सोशल मीडिया पर ट्रेंड में बोर्ड ने बताई सच्चाई। दोस्तों, यूपी पुलिस जो भर्ती बोर्ड है उसने उन्होंने कहा कि बोर्ड की एवं यूपी पुलिस बोर्ड और यूपी पुलिस इन प्रकरणों की निगरानी के साथ साथ उनके सोर्स गहन जांच कर रहा है। परीक्षा सुरक्षित एवं सुचारू रूप से जारी है। सोशल मीडिया पर ट्रेंड ट्रेड पर बोर्ड ने बताई सच्चाई। जो यूपी मीडिया सोशल मीडिया पर जो ट्रेंड हो रहा है उसकी भी सच्चाई बताई है कि क्यों क्या ऐसा हो रहा है और क्या सही बात क्या है, तो जान लेते हैं। आपको बता दें कि कल एग्ज़ाम होने के बाद से और आज सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर हैशटैग यूपी पुलिस भर्ती paper leak, hashtag UP police भर्ती पुलिस भर्ती Reexam ट्रेंड कर रहा है। यानी कि उन्होंने कहा है कि ये जो है यूपी पुलिस भर्ती, यूपी पुलिस भर्ती hashtag UP police paper leak, hashtag UP police re exam hashtag कर रहा है। इस इस पर यूपी पुलिस भर्ती और प्रमोशन बोर्ड ने एक्स पर शेयर किया है कि बोर्ड द्वारा अपनी प्रत्येक परीक्षा की पारदर्शिता शुचिता को बनाए रखने हेतु सदैव कटिबद्ध है। बृहद स्तर पर परीक्षा के सकुशल संपन्न होने के पश्चात ट्रेड कराई जा रही असत्यापित खबरों को बोर्ड द्वारा गहनता से at the rate UP police की सहायक सहायता से सत्यापित कराई जाएगी। अभ्यर्थी अब अभ्यर्थी को आश्वासन दे रहे हैं कि आश्वासन दे रहे हैं कि इस प्रकार के जो भी जो भर्ती है, जो भी लीक होने की जो खबरें हैं उनको यूपी पुलिस भर्ती बोर्ड के द्वारा, यूपी पुलिस की हेल्प के द्वारा, सहायता के द्वारा इस चीज़ को देखा जाएगा, इसकी जो सच्चाई है उसको निकाला जाएगा। तो इस पर अब काम किया जा रहा है कि क्या ये कितनी सच्चाई है, इस प्रकार के जो खबरें हैं वो क्यों आई हैं और कहाँ से आई हैं, इसकी जांच की जा रही है। आगे बात कर लेते हैं, कितने पदों पर भर्ती कितने हुई एग्जाम में शामिल, कितने पदों पर भर्ती थी, कितने हुए एग्जाम में शामिल, उसके बात कर लेते हैं। बताया जा रहा है कि इस परीक्षा में पाँच लाख तीन हज़ार अभ्यर्थियों ने छोड़ दिया है, यानी पाँच लाख तीन हज़ार उम्मीदवारों को ने छोड़ दिया है एग्ज़ाम। जो उन्होंने पाँच लाख तीन हज़ार अभ्यर्थियों ने जो है उम्मीदवार है उन्होंने पेपर ही छोड़ दिया है। आपको बता दें कि इस परीक्षा के लिए अड़तालीस लाख से अधिक उम्मीदवारों ने आवेदन किया था। आपको बता दें कि प्रदेश की यह बड़ी भर्ती परीक्षा परीक्षार्थी प्रदेश की, ये प्रदेश की सबसे बड़ी भर्ती थी जो अभी हाल ही में संपन्न हुई है। आपको बता दें कि इस भर्ती परीक्षा के जरिए साठ हज़ार से अधिक पदों को भरा जाएगा। इसके लिए राज्य भर में दो हज़ार तीन सौ पचासी परीक्षा केंद्र पिचहत्तर जिलों में बनाए गए थे। दोस्तों, इस प्रकार के परीक्षा केंद्र पूरे जिलों में बनाए गए थे जहां पर यह परीक्षा संपन्न कराई गई है। और जो ये बात चल रही है पेपर लीक होने की, इस पर भर्ती बोर्ड ने साफ इनकार किया है कि इस प्रकार की कोई भी पेपर लीक नहीं हुआ है, ये सब अफवाहें हैं और इनकी जांच की जाएगी। जो भी इस अफवाह को फैला रहा है उसे पकड़कर उसके साथ कार्रवाई, कानूनी कार्रवाई की जाएगी। दोस्तों, तो दोस्तों क्या सच्चाई है, क्या इसमें होने वाला है, इसकी अभी कोई पूरी तरह से जो सूचना है वो निकल कर नहीं आई है। अगर पेपर लीक होने की सच्चाई अगर साबित हो जाती है तो फिर पे, पेपर को निरस्त करना ही होगा और फिर से कराना होगा। तो दोस्तों, अगर आप चाहते हो इस प्रकार की सूचना आप तक समय से आप तक पहुंचे तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें ताकि छोटी-छोटी सूचना आप तक पहुंच सके। दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। Thank you, धन्यवाद।